रामगढ़ जिले के भुरकुंडा के मलानी गांव में पूर्व विधायक योगेंद्र साव को ग्रामीणों ने 4 घंटे तक बंधक बनाए रखा है। इस पूरे मामले पर ग्रामीणों का कहना है कि पतरातू डैम के किनारे 2 एकड़ 42 डेसिमल जमीन ग्रामीणों का है, जिसे पूर्व विधायक योगेंद्र साव और विधायक amba prasad के इशारे पर जबरन बाउंड्री करवाया जा रहा है, जबकि विधायक का कहना है कि विवादित जमीन से मेरा कोई लेना देना नहीं है। सूचना मिलने पर पुलिस योगेंद्र साव को ग्रामीणों को समझा बुझाकर मामला शांत कराया और पूर्व मंत्री को मुक्त कराया। तो खबर रामगढ़ से सामने आ रही है। रामगढ़ जिले के भुरकुंडा में पूर्व विधायक योगेंद्र साव को ग्रामीणों ने 4 घंटे तक बंधक बनाए रखा है और इस पूरे मामले पर ग्रामीणों ने कहा है कि पतरातू में जो जमीन है उस पर इनके द्वारा बाउंड्री करवाई जा रही है, जबकि विधायक का कहना है कि विवादित जमीन मेरा उससे कोई लेना देना नहीं है।
विवाद में है कि हमारा ज़मीन हम इसको जो है सो कम से कम 20 वर्षों से करते आ रहे हैं और इस पर एकाएक जो है सो हमारे स्थानीय विधायक और पंकज कुमार और सुमित के माध्यम से और यहाँ के स्थानीय ये विधायक के माध्यम से हमारा ज़मीन पर बाई जबरन बाउंड्री देने का काम किया जा रहा है। जब इसको हम लोग बराबर लगातार इसको माना करते जा रहे हैं, इसके बावजूद भी मान नहीं रहे हैं। अगर माना भी करते हैं तो हम लोग को मारने का, जान से मारने।
तो खबर पर ज्यादा जानकारी के लिए हमारे सहयोगी जुड़ रहे हैं रामगढ़ से राजेश। राजेश, पूर्व मंत्री योगेंद्र साव को ग्रामीणों ने 4 घंटे तक बंधक बनाया है।
जी देखिए, जब योगेंद्र साव उक्त जमीन पर जो काम देखने के लिए या यूं कहें अपने समर्थकों के साथ उक्त जमीन पर पहुंचे थे तो स्थानीय लोगों ने उन्हें घेर लिया और कहा कि वो जमीन उनकी है और इस पर बाजबरन काम किया जा रहा है। हालांकि योगेंद्र साव का कहना है कि इस जमीन से उनका कोई लेना देना नहीं है और जो विधायक पर आरोप लगाए जा रहे हैं तो विधायक का भी कहना है कि इस जमीन से उनका कोई लेना देना नहीं है। और जो वहां बाउंड्री कराने के लिए पहुंचे लोग थे उनका कहना है कि जमीन उन्होंने रैयत से खरीदी है और उसी के बाद जो है बाउंड्री करा रहे हैं। और ग्रामीणों का कहना
बिल्कुल राजेश, ये जानना चाहूंगी कि पूरे मामले को शांत कराने के लिए वहां पर पुलिस भी पहुंची, पुलिस का क्या कुछ कहना है?
जी देखिए, पुलिस ने कहा कि हालांकि जमीन उनको पता नहीं चल पा रही थी कि जमीन किसकी है, तो ये अंचल से ही सब कुछ स्पष्ट हो पाएगा कि जमीन किसकी है। तो अंचल अधिकारी को इस पूरे मामले को लेकर सूचना दे दी गई है ताकि जो स्थिति है उसे स्पष्ट हो सके। जी
बिल्कुल, बहुत बहुत शुक्रिया राजेश तमाम जानकारियों के लिए। तो झारखंड के पूर्व कृषि मंत्री योगेंद्र साव को ग्रामीणों ने 4 घंटे तक बंधक बनाया है, जिसके बाद वहां पर पुलिस पहुंची और ग्रामीणों और योगेंद्र साव दोनों को समझा बुझाकर इस मामले को शांत करवाया।